कि ही एवरिवन वेल्कम बैक तो माई यूटूब चैनल मैं हूं हेमा जोसी आज मां आपके लिए लेक्या हूं फ्रूटी बहुत ही आसानी से बन जाती है घर पर बहुत कम इंग्रेडियन्स में यह जोते हैं और बहुत जटपड बन जाती है बहुत कम टाइम लगता है इसमे और मार्केट जैसे ही एकदम फ्रूटी बनती है बहुत टेस्टी बनती है आप इसे एक बाद जरू ट्राइ किजिएगा और अपनान हो मेरे साथ जरू सरे सेयर किजिएगा तो चलो इसे बनाना स्टार्ट करते है तो फ्रेंस आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने एक अच् इनका छिलका हटा दिया है और अगर आपके पास पके आम दो हैं तो आप उसके साथ एक अच्छा आम यूज कीजिएगा तब ही हमारी फ्रूटी का टेस्ट बाजार जैसा आता है खटा मीटा तो फ्रेंस बहुत ही आसान होम रेमिडी है यह बहुत ही जल्दी बन जाती है बहुत अच्छी रेसिपी है तो अगर आम का सेजन है तो आप घर पे ही फ्रूटी बनाएगा अपने बच्चों को पिलाएगा खुद पीजिएगा क्योंकि मार्गेट की फ्रूटी में काफी केमिकल होते हैं तो घर में बनी हुई फ्रूटी बच्चे भी अच्छे से पी और उसका कोई नुकसान भी नहीं है तो इस तरीके से मैंने सारे कच्छे आम ओ कर लिया है और पके आम का मैंने पल्प गुदा निकाल लिया है क्योंकि यह काफी पक चुके थे तो इसलिए मैं आपको दिखानी पाई निकालने में भी काफी प्रॉड्म हो रही थी तो फ्र आपको दिखाने के लिए मैं एक बार और निकालने से फिर इस तरीके से मैंने कच्छे और पके आम दोनु इसमें एट कर दिये हैं और इसको मैं तब तक पकाऊँगी जब तक इसमें चार सीटी आने के बाद यह पक न जाए इसको मैं चार सीटी लगाऊँगी चार सीटी के बाद मैं गैस की फ्लेम आफ कर लूँगी आफ करने के बाद ठंडा होने के बाद ही मैं इसको मिक्सी के जार में पीसूँगी तो friends, चार सिटी आ चुकी हैं मैंने गैस को कर लिया और थोड़ा सा मैं और पका रही हूं मुझे थोड़ा सा हार्ट लग रहा था आप देख लीजेगा अब जब तक हमारे आम ठंडे हो रहे हैं तब तक मैं यहाँ पर सुगर सिरब बना लेती हूं उसके लिए हमें चासनी नहीं बनानी है बस चीनी डाल के बस चीनी घूलना है अगर आपके आम मीठे हैं तो आप चीनी कम यूज कीजिएगा अगर खटे हैं तो आप ज़्यादा चीनी डालेगा उसमें तो friends आप देख सकते हैं मैंने चीनी एड़ कर दी है अब मैं इसको तब तक पगाऊंगे जब तक चीनी घूल जाएगी चासनी नहीं बनानी मैं दुबारा रिपीट कर रही हूँ अब आम हमारे ठंडे हो चुके हैं अब मैं इसे मिक्सी के जार में डाल दूँगी और इसका महीन पेष्ट बना लोगी मैं जार में डाल दिया है अब मैं इनको पीस लोगी तो फ्रेंट्स आप देख सकते हैं हमारा पेष्ट तैयार है अब मैं इसको इस्टेनर की हैल्प से चान लोगी क्योंकि थोड़ा सा आम में रेसे होते हैं तो बच्चों के मुमा आते हैं तो बच्चों को कोई प्रावर्म ना हो इसलिए मैं इसे इस्टेनर में चान लोगी आपके पास बड़ा इस्टेनर है तो आप उसे यूज कीजिएगा छोटे में काफी मेहनत लगते हैं काफी टाइम लगता है मैं आपको दिखाने के लिए यहाँ पे छोटा यूज कर रहे हूँ आप देख सकते हैं बहुत टेश्टी बनती है फ्रूटी अब जब आप इसे बनाओगे तो इसमें आप सुगर सिरम सिरप एड़ करना यह इतना रेशा निकला इसमें से आप इसमें मैं पानी एड़ करूँगी और थोड़ा सा यह चीनी का पानी एड़ करूँगे इसमें आप चीनी का पानी टेस्ट करने के बाद ही एड़ करना है कि कितना मिठा इसमें चाहिए अब मैं इसमें पानी एड़ करूंगी और इसको अच्छे से मिक्स कर लोंगी अब यह भी काफी थिक बनती है यह तो फ्रेंज हमारी फूर्टी बन के तैयार है आप इसे कभी भी सर्व कर सकते हैं गैस्ट के आने पर अपने बच्चों को दे सकते हैं और आप इसे 10 दिन तक श्टोर करके भी रख सकते हैं फ्रीज में अगर आप इसमें सिर्का डाल देते तो तब तो 20-25 दिन तक यह चल जाता है तो फ्रेंस फ्रूटी बेजिए और अपने लिए रख दो बच्चों को दो दो पर अब